आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशिन की फोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ हलो स्टूडेंस, आज हम डिसकस करने वाले हमारे अर्थ पर प्रेजिन कुछ इंपोर्टेंट हीट जोन के बारे में सो जो हमारा हीट जोन है वो डारेक्ली लाए करता है हमारे संरेस जित्ती जादा हमारी संरेस होंगी उतना वो एरिया हीट अप होगा और वो एरिया हीट जोन में आएगा और जो एरिया संरेस कम काप्चर करेगा जिस एरिया में संरेस कम जाएंगी वो ठंडे रीजन होंगे और वो हीट जोन एरियास में नहीं आएंगे सबसे पहला जो हमारा heat zone area है that is torrid zone torrid zone में क्या होता है जो हमारा midday sun होता है वो exactly अपनी जो sun rays होता है वो साल में एक बार सारे latitudes पे overhead करता है उन पे rays अपनी spread करता है हमारे tropic of cancer और tropic of capricorn के बीच में और हमारे जितने भी ये areas होते हैं वो maximum heat receive करते हैं therefore इसी heat की वज़े से because sun rays का direct impact होता है हमारे heat zone areas पे इसलिए इस area में सबसे ज़्यादा heat होती है because सबसे ज़्यादा sun rays इस area में आती है इसलिए इसको हम कहते हैं torrid zone जैसा इस picture में भी आप देख रहे हैं tropic of cancer और tropic of capricorn के बीच में हमारा torrid zone पढ़ रहा है यहाँ पे जो हमारा sun होता है उसकी direct sun rays जाके इस area में पढ़ती है और सबसे maximum heat हमारे torrid zone में ही आती है हमारे tropic of cancer और tropic of capricorn के बाद और tropic of cancer और tropic of capricorn के बाद जो region start होता है उसी को हम कहते है temperate zone so temperate zone हमारा north में भी होता है और south में भी होता है इसमें क्या होता है जो हमारी sun rays होती है वो थोरी tilt होके आती है directly नहीं आती है इसी लिए ये areas इतने जादा heat up नहीं होते है as compared to the torrid zones और हमारे temperate zone के area में क्या होता है कि जैसे हम poles की तरफ move करना start करते है वैसे ही जो हमारे sun rays का angle होता है वो decrease होता चला जाता है इसी लिए वो इतने hot areas में हमारे heat zone areas में नहीं आते है Northern Hemisphere में क्या होता है जो ये areas होते हैं वो cover किये जाते है Tropic of Cancer और Arctic Circle से हमारे Northern Hemisphere में और Southern Hemisphere में Tropic of Capricorn और Antarctic Circle से इसी वज़ा से इन areas में जो temperature होता है वो moderate temperature होता है इतना high temperature नहीं होता है हमारा इसी लिए इन areas को moderate temperature की वज़ा से temperature zone के नाम से फिर जाना जाता है Last zone हमारा है freezing zone freezing zone हमारा cold area region होता है यहाँ पे जो sun rays होती है वो इतनी जादा नहीं आती है और इन areas में 6 months night और 6 months days होता है और throughout the year आप कभी भी इन region पे चले जाएंगे वहाँ पे आपको cold areas ही मिलेंगे और जो areas हमारे lie करते हैं हमारे North Pole और Arctic Circle के बीच में हमारे Northern Hemisphere में और Antarctic Circle और South Pole के बीच में हमारे Southern Hemisphere में वो काफी cold areas होते हैं और उनी areas को हम कहते हैं freezing zone जैसा इस picture में भी आप देख रहे हैं यह Antarctic Circle और South Pole के बीच में जो area lie कर रहा है उसे को हम freezing zone के नाम से जानते हैं और यह freezing zone इतना cold area zone इसलिए होता है because यहां पर जो sun होता है वो इतना जादा नहीं rise होता है even अपने horizon से उपर भी rise नहीं होता है sun इसलिए जो raise होती है sun की वो हमेशा slanting form में means अगर यहां पर center में हमारा sun है तो जो यहां की sun raise होंगी वो बहुत ही कम means slanting form में बहुत ही कम इन रीजिन में हमारी जाके गिरेगी बहुत ही decreasing form में sun raise इस एरियाज में जाती है और sun raise नहीं जाएंगी इसलिए यह जादा इतना heat up area भी नहीं होगा और सारा region हमें cold areas में ही देखने को मिलेगा इन एरियाज में सो यह थे कुछ हमारे important heat zones जिसमें हमने discuss किया torrid zone, temperate zone and frisid zone I hope अपको समझाए होंगे Thank you Classics to 12 से लेके need IIT जेही means और advance के लेवल तटास मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज ही डाउनलूट के ले डाउटने टाप यह WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 पर